नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं सिद्धार्थ सोनी आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इजीली पर आपका तहे दिल से, खुले दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। सभी के सभी दोस्तों एक बार जुड़ जाइए, सेशन को अच्छे से शेयर कर दीजिए, फिर लेते हैं बच्चा क्लास का भरपूर आनंद और उठाते हैं बच्चा क्लास के हर एक क्वेश्चन का भरपूर फायदा। बढ़ते हैं आज के एक न्यू ब्रांड टॉपिक, मतलब आज अपन बच्चा जानने वाले हैं क्या, mensuration के अंदर ही shaded region mensuration 2D अपना पार्ट चल रहा है, जहां बच्चा अपने क्या क्या कवर कर लिया, वहां जहां अपने वर्ग, आयत, समांतर चतुर्भुज, समलंब, सम चतुर्भुज और अनियमित चतुर्भुज अपन ने कवर कर लिया, अपन ने स्क्वायर कवर कर लिया बच्चा, रेक्टेंगल बच्चा अपन ने कवर कर लिया भाई, रोम्बस, ट्रिपेजियम और इरेगुलर क्वाड्रिलेटरल अपन ने यहां से अच्छे से कवर कर लिया है। बारी है बच्चा उन्हीं के अंदर से कुछ Shaded Region, नाम भी सुना होगा, छायांकित क्षेत्र, छायांकित, छायांकित क्षेत्रफल क्या होते हैं, कैसे इनको निकालते हैं, कौन से डायग्राम में से कौन सा डायग्राम अपन माइनस करें कि छायांकित जो भाग है वो निकल के आ जाए। तो दोस्तों होली आ रही है तो होली का रंग भी उसमें भरेंगे छायांकित क्षेत्र में और अच्छे से आनंद अपन लेने वाले हैं। और एक बार शुरू में ही आपको सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं दिल से, तहे दिल से, हमारे, हमारी तरफ से, हमारे परिवार इजीली लर्न विद स्माइल की तरफ से आपको, आपके दोस्तों को, आपके परिवार को मतलब बहुत सारी खुशियां मिले। जैसे गुलाल होते हैं, रंग होते हैं रंग बिरंगे, वैसे ही दोस्तों आपका जीवन हो जाए, यही कामना हम आपसे करते हैं। खुश रहिए, मस्त रहिए, बस पढ़ते रहिए जमकर। इसी जोश उत्साह के साथ बढ़ाते हैं आज की क्लास को बिल्कुल आगे। अब देखना बच्चा, Shaded Region की अपन बात करेंगे। स्टार्ट अपन ने टॉपिक कर लिया है। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्या कुछ कहा गया, किस हिसाब से टैकल करेंगे देखना। Three circle of diameter 10 centimetre each are bound together by a rubber band, find the length of the rubber band. 10 centimetre व्यास के तीन वर्त एक रबर बैंड द्वारा एक साथ बंधे हैं। 10 सेंटीमीटर व्यास का मतलब बच्चा 5 सेंटीमीटर त्रिज्या, ऐसा भी बोल सकता हूं इसी चीज को। 5 सेंटीमीटर त्रिज्या के तीन वर्त एक रबर बैंड द्वारा एक साथ बंधे हुए हैं, रबर बैंड की लंबाई ज्ञात कीजिए। बात ऐसी है, तीन वर्त अपने पास पास रख दिए और उनको रबर बैंड से बांध दो, इतनी सी बात इसने कही है। देखो एक वर्त बच्चा ये आपका ये रहा, ठीक है, डन। एक वर्त बच्चा आपका ये रहा, ओके।
त्रिज्या पांच पांच सेंटीमीटर के ही आपको तीन वर्त यहाँ पे रखने हैं, ठीक है। अब दूसरा वर्त अपन बच्चा लेते हैं, इसको नीचे बनाते हैं थोड़ा सा, जिससे आप अच्छे से कनेक्ट कर पाए चीजों को। एक वर्त और ये रहा, ठीक है। ये अपन ने बच्चा वर्त बना दिया और इसको एक बैंड से बांध दिया, एक रबर बैंड की लंबाई पांच सेंटीमीटर त्रिज्या के तीन वर्त एक रबर बैंड द्वारा एक साथ बंधे हुए, एक साथ मतलब बच्चा इनको एकदम से कवर कर दिया, एकदम से बच्चा इनको कवर कर दिया और रबड़ रबड़ बंध दिया। देखो जैसे रबर आएगा तो यहाँ पे आएगा, फिर बच्चा यहाँ पे पूरा स्ट्रेट आएगा, फिर यहाँ पे कवर होके और यहाँ से हो जाएगा। अब मेरी एक बात समझना, रबर बैंड अपन बांध देते हैं, एक रबर बैंड लेते हैं, बताओ कौन से कलर का ले, पिंक ले ले या चलो ये रबर बैंड ले लेते हैं इस कलर का। अब रबर बैंड बांधना है तो जो आपको इस जगह यहाँ पे दिखेगी बच्चा, ये इसके क्या गए अपने पास, एक चीज समझना बच्चा, रबर बैंड नहीं बांधा मैंने, त्रिज्याएं लिखी है, ये दस सेंटीमीटर व्यास और पांच सेंटीमीटर त्रिज्या। यदि बच्चा ये पांच है, ये पांच है तो ये पूरी भुजा कितने की, दस की होगी या नहीं होगी? बिल्कुल, ये मैं बोल सकता हूं पहले सर ये दस की होगी बिल्कुल, ये क्योंकि ये पांच है बच्चा, ये पांच और ये पांच, त्रिज्या पांच, ये पांच, इसकी पांच त्रिज्या और इसकी पांच त्रिज्या मिलके बच्चा कितनी हो गई, दस, इसकी लंबाई यहाँ पे हो जाती है। डन। यहाँ पे वैसे ही बच्चा इसकी पांच त्रिज्या और इसकी पांच त्रिज्या यहाँ पे भी दस हो गई, इसकी पांच त्रिज्या और बच्चा इसकी पांच त्रिज्या यहाँ पे भी कितनी होगी बच्चा, दस यहाँ पे हो गई। अब रबर बैंड को अपन बांधते हैं। रबर बैंड देखो कैसे बंधेगा, मैं आपको एक चीज बताऊंगा अच्छी सी प्यारी सी, मजा आ जाएगा आपको भी समझ के। ये इस पे बच्चा लंब है सीधे सीधे। अब मेरी एक बात समझना बच्चा, मेरे को रबर बैंड बांधना है ना, चलो रबर बैंड अब बांधते हैं, अब बांधते हैं इस कलर का। अब रबर बैंड कैसे आएगा, यहां से रबर बैंड बांधा तो अब इसको ऊपर कवर करेगा, ये यहां से कवर करेगा रबर, बिल्कुल सर। यहाँ पे भाई जगह ही नहीं है तो ये लाइन यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। अब क्या करेगा रबर, ये लंबाई यहाँ पे और फिर रबर बच्चा यहाँ पे कवर करेगा। मेरी बात समझ रहे हैं? मतलब आपको तीन जगह यहाँ पे टच किया, कहाँ पे बच्चा, मेरी बात समझना, ये स्पेशल आप देख रहे हो यहाँ पे बच्चा क्या हो रहा है, इस वर्त को कवर कर रहा है, बाकी जगह नहीं कर रहा, ठीक है। लेकिन इसने जो चीज पूछी है वो चीज मत भूल जाना, जो चीज बच्चा इसने पूछी है वो चीज मत भूल जाना। इतनी बात समझ गए सर? बिल्कुल, यहां तक आपकी हर बात बारीकी से हम समझ पा रहे हैं। अब इसको हैंडल करने का तरीका देखना, रबर बैंड की लंबाई, तो रबर बैंड भैया ये, ये पूरा ही है, ये पूरा ही रबर बैंड है, ठीक है। अब एक बात समझना बच्चा, ये लंबाई जब 10 की है, चलो इसको ज्यादा नहीं करेंगे रंग बिरंगा, होली आ रही है, रंग बिरंगा करने का मेरा तो बहुत अच्छी है। ये 10 है तो बच्चा ये 10 होगी। सर बिल्कुल आपने सही कहा। रबर बैंड पूरा है भैया, यहाँ से जैसे मैं चला चाहे कहीं से चलो, चलो यहाँ से चल रहे हो तो रबर बैंड बच्चा पूरा चल रहा है आपका। ये रबर बैंड ये पूरा मैंने बांध दिया, इस रबर बैंड की लंबाई इसने पूछने की अपने से कोशिश की है, ठीक है। ये वाइट जो रबर बैंड डाल दिया। अब एक चीज बताओ, ये लंबाई कितने की, ये 10 की है तो क्या ये 10 की नहीं होगी? बिल्कुल। ये 10 की है तो क्या ये 10 की नहीं होगी? ये 10 है तो ये 10। अब कहाँ की चीज रह गई? त्रिज्या सारी बराबर, प्रत्येक वृत्त बराबर। यदि बच्चा मैं एक चाप की लंबाई निकाल लूं ना, कोई भी एक चाप ले लो, चलो इस चाप को लेते हैं, ऐसे कितने चाप अपने पास? देखो एक ये रहा, एक ये रहा बच्चा जो अपन ने अभी कवर किया, दो, और एक बच्चा ये रहा, तीन। तो तीन अपने पास क्या है? चाप है। तीन बच्चा अपने पास चाप है, एक, दो और तीन, तीन चाप अपने पास है। इन चाप की लंबाई अपने को निकालनी। सर कैसे निकालें? जब आपने इसको 10 बोला, इसको 10 बोला, इसको 10 बोला, क्या ये समबाहु त्रिभुज नहीं हो गया? सर बिल्कुल समबाहु त्रिभुज हो गया। जैसे ही बच्चा ये समबाहु त्रिभुज हुआ, क्या इनको 60 डिग्री नहीं बोल सकता? ठीक है सर 60 डिग्री बोल दो, बिल्कुल बोल सकते हैं। ओके डन, यहां तक कोनो दिक्कत कोनो परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब एक चीज समझना बच्चा, एक चीज समझना, ये 90 डिग्री था, क्यों? ये 90 होता है, त्रिज्या किस पर? स्पर्श रेखा पर लंब होती है। ये बच्चा 90 डिग्री होता है, बिल्कुल होगा, होगा या नहीं होगा? तो 180 तो ये हो गए, और टोटल area कितना होता है मेरे लाल? सर ये 90, ये 90, ये कहने का मतलब 360 होता है। कितना हुआ अपने पास? 180 यहां तक गया ना, अभी भी 180 बच रहा है, अभी भी बचा 180 बच रहा है, तो क्या ये 120 डिग्री का नहीं होगा? हुआ? बिल्कुल सर। जब बच्चा ये 120 डिग्री का है तो क्या लेंथ ऑफ आर्क नहीं निकाल सकते? किस त्रिज्या वाले का? 5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले की। तो यहाँ पे आर अपने पास कितना आ गया मेरे लाल? आर बराबर आ गया 5। ये ले लो चाहे ये ले लो, सारी त्रिज्याएं बराबर है, ये सारी त्रिज्याएं क्या है बच्चे? बराबर है, ठीक है। अपन एक चाप की लंबाई निकाल निकालेंगे वो तीन चाप के बराबर हो गया। मेरी बात समझ रहे हो? तो एक चीज समझना, आर की लंबाई अपन बच्चे यहां से निकाल रहे हैं। अब एक चीज और बता दूं, यदि 120 डिग्री यहां पे है तो यहां पे भी 120, यहां पे भी 120, मतलब एक वर्त बनेगा, बारह तीय छत्तीस, मतलब 360 डिग्री। मैं सीधा भी बोल सकता हूं पाई आर स्क्वायर, मैं सीधा भी बोल सकता हूं। देखो दोनों तरीके से आपको समझाता हूं। देखो एक तरह से अपने पास तीन व्यास हो गए ना, एक व्यास, दो व्यास और तीन व्यास। तो मैं थ्री डी लिख दूं भैया, एक क्या लिख दूं बच्चा, थ्री डी लिख दूं, तीन व्यास हो गए अपने पास, हुए नहीं हुए? बिल्कुल सर। अब अपने पास यदि मैं इसको ऐसे करता हूं, तीन गुणा pi r square theta, theta कितना बच्चा?
चलो अपने पास क्या पूछा है, चाप की लंबाई पूछी है, two pi R, two pi R, theta कितना बचा 120 बटे 360, लिख सकता हूं, लिख सकता हूं, लिख सकता। अब एक चीज आप यहाँ पे समझोगे, प्यारी सी निकल के आएगी, थ्री डायमीटर है, ये डायमीटर व्यास है भैया, व्यास व्यास व्यास, क्योंकि 10 10 10, थ्री डायमीटर प्लस यहाँ पे बारह तीन छत्तीस, देखो यहाँ पे 360 हो गया, तो टू पाई आर बार तीन सौ साठ बटे तीन सौ साठ। क्या मैं इनको नहीं काट सकता ऊपर नीचे? बिल्कुल काट सकते हैं। जैसे ये कटा तो भैया ये क्या आया सर, तीन व्यास प्लस टू पाई आर आ गया। बिल्कुल बच्चा यही काम आपको करना है। तीन व्यास का मतलब जब वर्त बच्चा कितने हैं तो तीन है, जब वर्त बच्चा तीन है तो व्यास यहाँ पे थ्री डी आ गया प्लस टू पाई आर. हमेशा बच्चा एक बात ध्यान रख लेना आप, ये जो चाप जिसको ये स्पर्श कर रहा होगा ना, यहाँ पे तीन बन रहे हैं ना, तो पूरा एक वर्त बन गया। ऐसे बच्चा तीन बन गए यहाँ पे, एक 120 का, 120 का, 120 का, मेरी बात समझे, बारह तीन छत्तीस मतलब तीन टुकड़े अपन ले सकते हैं बारह तीन छत्तीस के, 120, ठीक है, 120, 120, बारह तीन छत्तीस मतलब 360 डिग्री का, तो एक वर्त ही तो बन गया। 360 डिग्री मतलब एक वर्त की परिधि बन गई। एक यहाँ पे टच हुआ था, फिर यहाँ पे बच्चा टच हुआ, फिर बच्चा यहाँ पे टच हुआ, 360 डिग्री, 360 डिग्री बटा 360 डिग्री मतलब टू पाई आर एक पूरी परिधि अपने पास आ गई। अब बचा क्या, रबर बैंड की लंबाई निकाल लो, डायमीटर आपके पास 10 है तो तीन गुणा बच्चा 10 plus two pi R, two pi R कितना मेरे लाल सर 5 है तो 5, तो 30 प्लस 10 पाई आया मुझे, कितना प्यारा क्वेश्चन था, 30 प्लस बच्चा 10 पाई। ये था इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। गजब था, आई चीज समझ में, ठीक है, बढ़ जाए आगे। तो हमेशा ध्यान रख ले, लगभग three D plus two pi R, three D plus two pi, तीन व्यास हो गए क्योंकि तीन त्रिभुज यहाँ पे लिए, three D plus two pi R, okay done. क्या आगे बढ़ जाए, वैसे ही बच्चा पांच का होगा तो पांच का भी आप ऐसे ही निकालोगे। पांच का यदि आपको कोई समझना है तो पांच का भी बता देता हूं। देखो पांच का जैसे आप बच्चा लोगे एक, तो उसमें बच्चा यही बात आपको ध्यान रखनी है, तीन चार पांच, चलो छह लेते हैं, छह बनेंगे, कितने के लिए अपन, छह के लिए, छह पे ही रबड़ बैंड बंधेगा। देखो ठीक है, यदि मैं छह का ये बच्चा ये लूं तो आप एक चीज समझना, ये सब आर आर थी, ये आर, ये आर, ये आर और ये आर, ठीक है, तो यहाँ पे तो कितने हो गए, वैसे ही बच्चा ये हो गए पूरे, ठीक है। अब रबर बैंड देखना है, रबर बैंड कहाँ कहाँ टच होता है, रबर बैंड बच्चा कहाँ कहाँ टच होता है। यदि पांच की बात करें तो यहाँ कवर होगा, ये तो पूरा टच हो, होगा ही होगा, मतलब यहां से यहां तक एक तो बनेगा, ठीक है, डन, एक यहां से यहां तक ये बनेगा, रबड़, और बच्चा एक यहाँ से यहाँ तक का रबड़ आपका बंधेगा, और इसको जो टच करेगा ना, इसको, किसको, यहाँ पे, यहाँ से जैसे आपने चलाया, एक चाप यहाँ पे कटा, ठीक है, ये फिर पूरा इसी लंबाई के बराबर हो गया, ठीक है, फिर यहाँ पे अपन आए, फिर वैसे बच्चा यहाँ पे आए, ठीक है, मेरी बात समझे। तो ये जो तीन बार यहाँ पे टच कर रहा है, ये वही चीज बन गई। क्यों? क्या ये समबाहु त्रिभुज नहीं बना? क्या ये बच्चा समबाहु त्रिभुज नहीं बना? सर बिल्कुल बन गया। यहाँ पे डायमीटर देखना एक तरह से कितने हो गए, देखो आर कितने हो गए तरह से, आर देख लो चाहे डायमीटर देख लो, एक डायमीटर मतलब आर आर टू आर होता है, एक दो तीन चार पांच छह, छह बढ़ते तो छह तो हो गए डायमीटर आपके, प्लस ये टू पाई आर बनेगा बच्चा, टू पाई आर। आप सोचोगे अब कैसे बनेगा, वो आपको मैं बताता हूं। ये साठ का था, ये नब्बे का हुआ, ये भी नब्बे का, तो ये एक सौ बीस के तीन टुकड़े हो गए, एक सौ बीस के एक सौ बीस, एक सौ बीस का यहाँ पे है, एक सौ बीस का एक यहाँ पे है, एक सौ बीस का area यहाँ पे है, तो एक सौ बीस के तीन हो गए, बारह तीन छत्तीस हो गए, मतलब पूरी परिधि आ गई, पूरी परिधि आ गई। तीन को मिलाता हूं तो ये, ये जैसे ये वाला मिलाया, फिर बच्चा मैंने ये वाला मिलाया, फिर बच्चा मैंने ये, तो एक सौ बीस, एक सौ बीस डिग्री के तीन बन के एक परिधि बन गई टू पाई आर, ठीक है। यहाँ पे कितने वर्त थे, छह वर्त थे और प्लस टू पाई आर. तो आपको ये करके देखना है, ये करके देखना है, ठीक है। Six D plus two pi R, बस व्यास है वो व्यास रख देना, त्रिज्या यहाँ पे त्रिज्या रख देना और यहाँ पे त्रिज्या का डबल रख देना, बात खत्म। बस ऐसे ही आपको करना। जैसे त्रिज्या आपकी पांच होती तो यहाँ पे पांच रख देते और डी की जगह दस रख देते, यहाँ पे हो जाता बच्चा साठ प्लस दस पाई, बात खत्म। आई बात समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं सीधे। बहुत ही जानदार जानदार क्वेश्चन, एक से बढ़कर एक क्वेश्चन आज के आपको देखने को मिलेंगे। An equilateral triangle circumscribe all three circle each of a radius of one centimetre. What is the perimeter of the equilateral triangle? एक समबाहु त्रिभुज सभी तीन वर्तों के परिगत है। एक समबाहु त्रिभुज तीन वर्तों के परिगत, तीन वर्त के चारों तरफ। जैसे देख बच्चे समझना, यहां पे तो रबड़ बैंड था, यहां पे तो रबड़ बैंड था, लेकिन अब क्या है, अपने को बनाना है क्या, अब अपने क्या बनाना है, एक समबाहु त्रिभुज इसको बनाना है। जैसे यहाँ पे कवर करते हैं ना, एक समबाहु त्रिभुज यहाँ पे बनाना है इसी हिसाब से। यहाँ पे रबड़ बैंड की जगह क्या करना है बच्चा, समबाहु त्रिभुज के अंदर अपने को तीन वर्त परिगत करने हैं। अब अपने को काम ऐसा करना है, मेरी बात समझे, अभी बताता हूं होगा कैसे, समझ गए मेरी बात को।
समबाहु त्रिभुज सभी तीन वर्तों के परिगत है, जैसे मैंने तीन वर्तों के परिगत समबाहु त्रिभुज बनाया वैसे जिसमें से प्रत्येक की त्रिज्या एक है। बहुत बढ़िया। समबाहु त्रिभुज का परिमाप, समबाहु त्रिभुज का परिमाप जैसे उसमें रबड़ बैंड का परि रबड़ बैंड का परिमाप निकाल रहे थे या रबड़ बैंड की लंबाई निकाल रहे थे, वैसे ही यहाँ पे समबाहु त्रिभुज का परिमाप निकालना। तीन वर्त बनाओ, पहले पहले प्यारा सा काम अपन करते थे तीन वर्त बनाने का। देखो वन वन, यहाँ पे बच्चा टू और यहाँ पे बच्चा थ्री, तीन वर्त बन गए प्यारे प्यारे से। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सुंदर। अब <coughs> जिनकी त्रिज्या एक एक सेंटीमीटर है, <coughs> यहां से यहां तक एक, यहां से यहां तक एक, तो ये कितनी होगी बच्चा? दो बोल सकता हूं। वैसे बच्चा यहां से यहां तक एक और यहां से यहां तक एक, तो यहां इसको कंप्लीट को दो बोल सकता हूँ। यहां से यहां तक ये एक और ये एक, तो इसको कंप्लीट को बच्चा मैं दो बोल सकता हूँ। बिल्कुल सर। अपना काम क्या है? अपना काम बच्चा ये है जो अपन करने वाले हैं। तीन वर्तों के परित एक समबाहु त्रिभुज इक्विलेटरल ट्रायंगल अपने को बनाना है। क्या करोगे आप? देखना, आप एक इक्विलेटरल ट्रायंगल यहां से बनाओगे। डन। मेरी बात समझे बच्चा? मेरी बात आप समझे क्या? ठीक है, देखो डन। यह चीज आपने देख ली। इस समबाहु त्रिभुज का परिमाप निकालना सिंपल स्वीट काम करने वाले हैं। एक चीज समझो, क्या क्या आपके पास है, क्या क्या आपके पास है बच्चा? जब ये टू है, क्या ये टू नहीं है? बिल्कुल सर, ये टू है अपने पास। एक बात, ये लंबाई है आपके पास? सर बिल्कुल है टू। ये लंबाई क्यों ये टू है? क्योंकि ये टू है। ये लंबाई टू है क्योंकि अपने पास अंदर टू है। तो भैया बच क्या गया, बच क्या गया सर? ये तो अपने पास है, लेकिन सर भारी बिंदु से जो स्पर्श रेखा खींच रही है, जैसे दो यहां खींच रही है सर, दो यहां पे खींच रही है सर, दो यहां पे खींच रही है सर, सभी बराबर है क्योंकि भैया त्रिज्या बराबर है। तो मतलब छह स्पर्श रेखाओं की लंबाई और जोड़ दूं, मतलब डायमीटर कितने? तीन। मेरी बात समझना, तीन तो डायमीटर, तीन तो डायमीटर, डायमीटर बच्चा बच्चा व्यास, three diameter plus six tangent line, six tangent line, six into ten length of tangent line ऐसा बोल सकते हो, क्योंकि सिक्स हो गई, one two three four five six और छह की छह बराबर है। मेरी बात समझे? क्योंकि ये अपन ने दो ले ली, ये ले ली, ये ले ली, तो छह तो ये हो गई, और ये एक व्यास, दो व्यास और ये बच्चा तीन व्यास, खत्म, तीन तो ये हो गई और बच्चा छह इस पर रेखा हो गई। Length of tangent line, length of tangent line, done. बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर। अब तीन डायमीटर है तो तीन डायमीटर तो अपने पास है, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी अपने पास, क्योंकि एक डायमीटर की बच्चा एक डायमीटर टू है, एक डायमीटर बच्चा कितना है, टू है। सिर्फ बात मुद्दे की है कि टेंजेंट लाइन निकल जाए, अपना काम हो जाएगा। तीन डायमीटर देखोगे तो डायमीटर बच्चा एक तरह से कितने हो गए यहाँ पे, क्योंकि आर और are to are हो गए, मतलब एक तरह से इसका भुजा हो गई समबाहु त्रिभुज की, समबाहु त्रिभुज की भुजा हो गई। जब बच्चा ये समबाहु त्रिभुज की भुजा दो दो बन गई तो ये तो साठ साठ हो गए, ये तो साठ साठ हो गए, ये तो साठ साठ हो गए, ये नब्बे है, ये नब्बे है, ये नब्बे है, ये नब्बे, तो ये एक सौ बीस आ गया। ये एक सौ बीस जैसे ही आया ना, एक सौ बीस आया, तो भैया हमेशा ध्यान रखना, स्पर्श रेखा से उसके केंद्र को जब टच करोगे ना तो आधा आधा करेगा, तो ये साठ साठ हो गया, ये बच्चा कितना कितना हो गया, साठ साठ यहां से हो जाता है। डन, यहां तक बात बहुत ही बढ़िया सर। अब सिर्फ आपको एक छोटी सी चीज यहां से करनी है, क्या आपको सिर्फ एक ट्रायंगल ले लोगे ना, ये एक ट्रायंगल, यदि इस एक की लंबाई आ गई ना अपने पास, फिर तो भैया कुछ बचेगा ही नहीं। जब बच्चा इस एक की लंबाई आ गई ना मेरे पास, फिर तो कुछ बचने ही नहीं देंगे अपन। ये एक ट्रायंगल मैंने लिया और सिर्फ मेरा उद्देश्य सिर्फ ये एक मिल जाए, ये एक टेंजेंट लाइन मिल जाएगी तो मैं भैया यहाँ पे रख दूंगा। और डायमीटर मेरे पास कितना है बच्चा, या मैं बोल दूं ये जो भुजाएं हैं आपकी, ये कितनी कितनी है, एक डायमीटर के बराबर है बिल्कुल। तो यहाँ पे डायमीटर की वैल्यू अपन जैसे एक एक थी तो यहाँ पे डी का मान तो दो है, लेकिन जरूरत सिर्फ इस टेंजेंट लाइन की है और वो अपन निकालने जा रही हैं, वो अपन निकालने जा रही हैं। डन। आओ अब बात करते हैं मुद्दे की, अब बात करते हैं बच्चा मुद्दे की, सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की। अब देखो ये बच्चा जब साठ है आपने बोल दिया और ये नब्बे है यहाँ पे, तो ये तीस होगा, तीस साठ नब्बे। अब एक प्यारी सी बात समझना, जिसमें से एक भी भुजा हो इस त्रिभुज की बच्चा मैं ये ले लेता हूं यहां से, ठीक है, मैंने अलग से काट लिया और ये आपकी टेंजेंट लाइन है, इसी की मुझे तलाश है, टेंजेंट लाइन, बस ये मिल जाए जी मैं तसल्ली से आ जाएगा, जी से आ जाएगा भैया।
ये साठ, ये तीस और ये नब्बे, ठीक है। इसका रेशो मैंने आपको बता रखा है तीस साठ नब्बे का कितना, एक रूट तीन दो होता है सर। तीस से साठ जाएंगे तो रूट तीन, और तीस से नब्बे जाएंगे तो दो की गुणा, और नब्बे से तीस आएंगे तो दो का भाग, और नब्बे से <clears throat> नब्बे से तीस आएंगे, नब्बे से साठ जा नहीं सकते तो नब्बे से तीस आएंगे, फिर रूट तीन की गुणा करके यहाँ पे पहुंच जाएंगे। किसमें मैंने आपको बच्चा ये चीज समझा रखी है आपको, किसमें, हाइट एंड डिस्टेंस में। यदि वो भी याद नहीं है तो पाइथागोरस तो अपने पास है ही। तो इसकी लंबाई एक है, सिर्फ अपने पास एक ही है। अपने को तलाश किसकी है बच्चा, इसकी है, इसकी तलाश है। और ये कितनी है, जब भैया तीस है, तीस से साठ, तीस से आपको किस पे आना है, तीस से भैया आपको साठ डिग्री पे आना है, तीस से साठ आना है, तीस से साठ, क्योंकि तीस डिग्री सामने वाली भुजा एक है तो साठ डिग्री के सामने वाली भुजा रूट तीन गुना होगी। जैसे ये एक था तो ये देखो तीस के सामने एक है तो साठ के सामने रूट तीन होगा, वेरी सिंपल। तो ये भी मेरे पास आ गया रूट तीन, तो ये रूट तीन है तो ये रूट तीन होगा, और स्पर्श रेखाएं सारी ही बराबर है, स्पर्श रेखाएं सारी ही बराबर है, तो हर जगह मैं रूट तीन लिख सकता हूं। बात खत्म। तो थ्री डायमीटर एक तरह से, क्योंकि आर आर एक एक है तो ये दो हो गए कंप्लीट, ये दो, पहले ये ले रहा हूं मैं, दो, ये दो और ये दो, तीन बार ले लिया, ठीक है sir. Plus six, length of tangent line कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छह टेंजेंट और प्रत्येक टेंजेंट का रूट तीन अपने मान निकाला ही अभी यहाँ पे हो गया। तो six plus six root three, six root three plus one बोल सकता हूँ। यहाँ से सिक्स कॉमन लिया तो यहाँ पे रूट थ्री और यहाँ पे वन, तो ये क्या आ जाएगा बच्चों, समबाहु त्रिभुज का परिमाप सीधा सीधे निकल के आ रहा है, सीधा सीधा परिमाप यहाँ से निकल के आ रहा है। अब दो क्वेश्चन किए, आगे बढ़ते हैं। अब मेरी बात समझना, the ratio of the outer and the inner perimeter of a circular path is 23 ratio 12 22. If the path is 5 meters wide, the diameter of the inner circle is, एक वर्ताकार पथ के बाहरी और भीतरी परिधि का अनुपात, एक वर्ताकार पथ के बाहरी और भीतरी परिधि का अनुपात, बाहरी और भीतरी परिधि का अनुपात मतलब बच्चा ये है, ये बन गया बाहरी और भीतरी परिधि। ये आर है, बड़ा आर है, बड़ा आर मान लो, ठीक है। ये बच्चा मैं छोटा आर मान लूं, ठीक है जी, ऐसे कर लूं, ये आर है, ये क्या है बच्चा, आर है, ये बड़ा आर हो गया, ठीक है। और छोटा आर कहां से कहां तक होगा, यहां से यहां तक छोटा आर हो जाएगा, मान लो। ये परिवर्त की त्रिज्या यहां से यहां तक बड़ी वाली, ठीक है, और ये ये तो ये जो आपकी जो ये जो आपका क्या आ रहा है बच्चा, बीच की चौड़ाई आ रही है वो कितनी आई, आर माइनस आर आई। बड़े आर में से ये निकाल दो तो आर माइनस आर आई। डन, यहां तक बात ठीक है सर। अब एक चीज समझो, पथ की पथ पांच मीटर चौड़ा है तो पांच मीटर चौड़ा बच्चा आर माइनस आर बराबर पांच बोल सकता हूं, आर माइनस आर बराबर पांच बोल सकता हूं। बिल्कुल सर आप बोल सकते हैं। बड़े आर में जब छोटा आर निकालेंगे तो सर पांच, बहुत ही बढ़िया। तो भीतरी वृत्त का व्यास निकालना है, तो भीतरी वृत्त का व्यास मतलब आपको आर की वैल्यू निकालोगे तो टू आर की वैल्यू चाहिए। भीतरी वृत्त का व्यास तो टू आर ही होता है, मतलब अपने को सिर्फ किसकी तलाश है बच्चा, आर आ जाए डबल तो उसका कर ही देंगे। तो भीतरी वृत्त का व्यास मतलब आपको टू आर की वैल्यू यहां से पूछी गई है, भीतरी वृत्त का व्यास तो यही होगा। अब आर कैसे निकालोगे, मेरी एक बात समझना, आर कैसे बच्चा आप निकालोगे। <clears throat> परिधि का अनुपात अपने को दिया है, परिधि का जो अनुपात होगा वही त्रिज्याओं का अनुपात होगा, ये भूल मत जाना। जो बच्चा परिधि का अनुपात होगा वही किसका अनुपात होगा, त्रिज्याओं का अनुपात होगा। तो मैं इसका त्रिज्याओं का अनुपात भी क्या बोल सकता हूं बच्चा, तेईस बाईस बोल सकता हूं। तेईस बाईस त्रिज्या हो परिधि हो, इसका परि, परिमाप आ गया तो सेम अनुपात अपने पास होता है। ये भूल मत जाना, क्योंकि मैं हमेशा बोलता हूं जैसे कोई भुजा हुई, कोई परिमाप हुआ, कोई विकर्ण हुआ, उसका होल स्क्वायर आपका क्या होता है बच्चा, क्षेत्रफल होता है। और लेकिन जो साइड हुई, परिमाप हुई, उन सबका रेशो सेम रहता है। तो यहाँ पे परिधि है, एक लंबाई है, त्रिज्या भी एक लंबाई है। तो तेईस बाईस ही बोल दूं, तेईस एक्स माइनस बच्चा बाईस एक्स बराबर पांच। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, पांच। एक्स की वैल्यू बच्चा वही पांच मीटर आपकी आ गई। एक्स की वैल्यू बच्चा वही पांच मीटर यहाँ पे आ गई। तो भीतरी वृत्त का व्यास मतलब आपको तो आर की वैल्यू चाहिए थी ना, आपको किसकी वैल्यू चाहिए बच्चा, आर की वैल्यू यहाँ पे चाहिए। अब एक चीज समझना, अब बच्चा एक चीज समझना, आर की वैल्यू क्या होगी, यदि बच्चा मैंने आर की वैल्यू बड़े आर, दो चीजें अपने पास आई, मतलब छोटी आर की वैल्यू अपने को निकालनी है। छोटा आर की वैल्यू, छोटे आर की वैल्यू बच्चा कितने हैं यहाँ पे सर, बाईस एक्स मानी आपने, और बड़े आर की अपन ने तेईस एक्स मानी, तो छोटा आर कितना आएगा, बाईस एक्स, और एक्स की वैल्यू बच्चे यहाँ पे पांच पुट करोगे तो आर की वैल्यू बाईस गुणा पांच मतलब एक सौ दस। ये एक सौ दस छोटा आ रहा है, लेकिन अपने को त्रिज्या नहीं चाहिए थी, अपने को एक आर नहीं चाहिए था। ये बच्चा एक सौ दस है तो ये भी एक सौ दस होगा, मतलब पूरा दो सौ बीस ये बन जाएगा। मतलब मैं टू आर बोलूं या व्यास बोलूं तो बात एक ही है, कितना, सीधा दो सौ 20 मीटर। डन बात यहां तक, कोनो दिक्कत कोनो परेशानी है किसी को नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, एक से बढ़कर एक फील सा अजीब सा फील, एक अजीब सा प्यार उभरता है इनको देखकर। A gear 12 centimeter in a diameter is turning a gear 18 centimeter in a diameter. When the smaller gear has 42 revolution, how many has the larger one made? एक बात समझना, 12 सेंटीमीटर व्यास वाला एक गियर 18 सेंटीमीटर व्यास वाले गियर को चलाता है। 12 सेंटीमीटर व्यास वाला, तो मैं त्रिज्या आर, आर मान लूं, त्रिज्या क्या मान लूं बच्चा, मैं इसकी आर मान लूं, आर बराबर 6 बोल दूं, कोनो दिक्कत। 12 सेंटीमीटर व्यास वाला गियर तो 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला गियर है। 18 सेंटीमीटर व्यास मतलब बच्चा, 18 सेंटीमीटर व्यास का मतलब बच्चा यहाँ पे क्या हो गया, 9 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गियर को चलाता है। जब छोटा गियर 42 चक्कर लगाता है तो बड़े, बड़े वाले ने कितने चक्कर लगाए। अब एक चीज समझो, इसको चलाता है कई बार आप एक, एक, हम्म, जैसे टायरों में देखिए ऐसी फिरकी सी होती है, ठीक है, साइकिलों में देखी होगी छोटी में, तो और ये बड़ी वाली इसमें फिट रहती है, ऐसे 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 बच्चा बड़ी वाली इसमें फिट रहती है, आपने देखा है। सिर्फ ये घूमती है, जैसे जैसे ये घूमेगी, ये घूमेगी, ये घूमेगी, ये घूमेगी, बच्चा जैसे जैसे जितनी घूमेगी तो ये धीरे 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 घूमती रहेगी। ये घूमेगी, जैसे ये घूमेगी तो ये भी धीरे धीरे, ये यदि स्पीड से घूम रही तो ये थोड़ी उससे धीरे घूमेगी क्योंकि बड़ी रह गई, उतनी कवर नहीं कर पाएगी। ये जैसे ये घूम रही है तो इसके साथ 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 ये आगे वाली घूमती है, आपने देखा होगा। उसी चीज को अपन साक्षात यहाँ पे कर रहे हैं। डन, घुमा दो 9 सेंटीमीटर वाले को। अब जैसे जैसे ये घूमेगी ना, जैसे जैसे बच्चे घूमेगी ये भी इस साइड घूमेगी, ये इस साइड घूम, इसको घुमाएगी तो ये इस साइड अपने आप घूमने लग जाएगी। लेकिन एक चीज देखना, जितनी ये चलेगा ना, जैसे इसने भैया यहां से स्टार्ट किया, किया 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 किया, एक चक्कर काटा, फिर दो काटा, तीन काटा, चार काटा, मतलब बयालीस, बयालीस चक्कर में जितनी दूरी तय की, दूरी तो उतनी ही ये तय करेगा भैया। एक चक्कर, दो चक्कर, तो दूरी भी तो ये भी तो उतनी तय करेगा, करेगा नहीं करेगा, लेकिन चक्रों की संख्या इसमें कम हो जाएगी। तो एक चीज समझो, इसने कितनी दूरी तय की एक बार में, छोटे वाले ने टू पाई आर, और कितने चक्कर लगाए ऐसे टू पाई आर के, सर बयालीस चक्कर लगाए। दूरी तो इतनी ही होगी लेकिन ये बड़े वाले से तय होगी, बड़े वाले से तय होगी। तो एक चक्कर में कितनी दूरी बच्चा, टू पाई आर, लेकिन इसमें चक्रों की कुछ संख्याएं होगी, चक्रों की बच्चा कुछ संख्याएं होगी, वो इससे कम निकलेगी। अब देख लेना, मैं एन कर दूं यहाँ पे, एन चक्रों कितने चक्कर लगाए, एन चक्कर यहाँ पे लगाए। क्या कुछ कट रहा है सर? टू पाई से टू पाई कट रहा है, बहुत बढ़िया भैया। और <clears throat> आर ये रहा और आर ये रहा, इस आर की वैल्यू बच्चा छह है और इस आर की वैल्यू बच्चा नौ है, लिख सकता हूं छह गुणा बयालीस, और इस आर की वैल्यू बच्चा नौ है और यहाँ पे एन हो गई। बहुत बढ़िया, बहुत ही सुंदर। तीन दून छह, तीन तीन नौ, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, चौदह अट्ठाईस, एन बराबर अट्ठाईस। देख लो इससे कम चक्कर आए ना, मैंने पहले ही बोल दिया था। अरे भैया हमने तो पहले ही बोल दिया था, हम तो भविष्यवाणी करते हैं, हम तो सीधी भविष्यवाणी करते हैं। बिल्कुल बच्चा, जब ये छोटा है तो ये ज्यादा चक्कर काटेंगे, ये बड़ा है तो उतनी, उतनी परिधि इसकी ज्यादा है, तो भैया चक्कर तो कम होंगे ही। एन बराबर अट्ठाईस इसका आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पांचवा क्वेश्चन आपके बीच में, इसको हैंडल करेंगे सीधा बिना कुछ देरी किए। थोड़ा ब्लैक कलर ले लेंगे अपन, चलो यही दिख पाएगा इस पे। <clears throat> संलग्न आकृति एबीसीडी एक वर्ग है, एबीसीडी एक बच्चा वर्ग है, बहुत बढ़िया। चार बराबर अर्धवृत्त इस प्रकार खींचे गए हैं, चार बराबर अर्धवृत्त देखना इस प्रकार खींचे गए हैं कि वे एक दूसरे से पर ओ को ऊपर मिलते हैं। चार वर्त देखो अर्धवृत्त, एक इसको <clears throat> व्यास मानकर तो एक वर्त ये रहा, इस साइड से एक अर्धवर्त ये रहा, इस साइड से बचा एक वर्त, एक ऊपर से बचा एक अर्धवर्त यहाँ पे खींचा गया है, खींच दिया, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे सेंटर मान के इसको खींच दिया एक अर्धवर्त, एक यहाँ पे सेंटर मान के इसका अर्धवर्त खींच दिया, एक इसको सेंटर मान के बच्चा ये अर्धवर्त खींच दिया, वैसे इसको सेंटर मान के क्या एक अर्धवर्त बना दिया, बन गया, बन गया। एक दूसरे को ऊपर मिलते हैं, एक दूसरे को बिल्कुल ऊपर मिल रहे हैं, हम कोई इसमें ताल्लुकात नहीं रखते, मानते हैं इस बात को। भुजा ए बी, भुजा A B, B C, C D, A D चार अर्धवृत्त के व्यास हो गए, जैसे मैंने बोला था अर्धवृत्त के व्यास हो गए, क्योंकि अर्धवृत्त ही अर्धवृत्त के व्यास हो गए। वर्ग के प्रत्येक भुजा आठ सेंटीमीटर है। जब भैया ये पूरी आठ है तो मैं इसको चार चार के रूप में बोल सकता हूँ, आप बता दो, क्योंकि ये आठ बोला है, इसने आठ बोला है, तो भैया मेरी, मेरा काम आसान करने के लिए इसको चार चार लिख देता हूँ। मैंने इसके रूल को थोड़ी तोड़ा है, नहीं तोड़ा। वर्ग की प्रत्येक भुजा आठ है तो आठ चौक बत्तीस होनी चाहिए थी, बिल्कुल आठ चौक बत्तीस है। देखो चार आठ चार ही रहे, हम्म, देखो आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह इस साइड है तो सोलह इस साइड है, बत्तीस हो गया, हुआ बिल्कुल। अब अपने को क्या करना है, छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल निकालना है।
छायांकित क्षेत्रफल सर ये है, एक दो, सर ये तो एक पत्तियाँ सी बन रही है सर, फूलों की पत्तियाँ बन रही है। जब एक पत्ती की लंबाई अपने को मिल जाए तो भैया मजा आ जाए, इसको चार से इंटू ही तो करना है। सर आपने तो सच्ची कह दिया, आपने तो सर सच्ची कह दिया सर। भैया अरे मेरे भैया जी, सिर्फ मैं इसको उठा लूं, इसको उठा के यहाँ बाहर ले आऊं और इस चीज को थोड़ा सा आसान बनाने की मैं कोशिश यहाँ पे करता हूं। यदि इस एक पत्ती की लंबाई अपने पास आ गई ना, उसके चार गुणा करते ही तो पूरी पत्तियों की लंबाई आ जाएगी। सिर्फ अपना उद्देश्य एक बार इन पत्तियों की लंबाई निकालना है। अब एक चीज समझो, मैंने ये मैं बोल सकता हूँ ये चार तो ये चार ये चार, तो मतलब मेरे पास एक चार सेंटीमीटर भुजा वाला एक वर्ग आ गया, बाहर ही आ गया। अब इस, इसी के अंदर देखो, आपको एक मजेदार चीज समझा दूँगा तुरंत की तुरंत ही। ठीक है बच्चा, अब यहाँ से अपन ने एक चीज समझना, ये बच्चा एक त्रिज्या मान लूँ मैं चार सेंटीमीटर की, यदि इसी को बच्चा मैं आर बराबर मान लूँ तो एक यहाँ से क्या खींचा जाएगा, एक एक चौथाई अर्धवर्त खींचा गया नब्बे डिग्री का। ठीक है, एक चौथाई वर्त खींचा गया बच्चा नब्बे डिग्री का। यहाँ से आर बराबर चार, एक ही आया। ठीक है, वैसे ही बच्चा मैं यहाँ से एक, एक चौथाई क्या खींच सकता हूँ, वर्त खींच सकता हूँ। हो गया। यहाँ पे ऐसी पत्ती मिल गई। इस एक पत्ती की लंबाई निकालने के लिए देखना मैं क्या करता हूँ, इस एक पत्ती का area निकालने के लिए अपन क्या करेंगे देखना, इस एक पत्ती का area निकालने के लिए मैं करूँगा टू, क्योंकि टू क्यों कर रहा हूँ समझना। एक मैं त्रिज्याखंड लेता हूँ, एक बच्चा मैं एक त्रिज्याखंड लेता हूँ ये, ठीक है, इस कंप्लीट का त्रिज्याखंड मेरे पास होगा। इस त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से बच्चा मैं ये नीचे वाला निकाल दूँ, पूरा त्रिभुज निकाल दूँ, तो ये एक पत्ती मिल जाएगी उस साइड, जो एक पत्ती होगी उसका डबल करना पड़ेगा तो पूरी पत्ती की लंबाई आ जाएगी। तो कहने का मतलब इस त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से सर त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा दूँ, त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में से किस क्या घटा दें, त्रिभुज का क्षेत्रफल घटा देते हैं। तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा बच्चा, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ, और थीटा बच्चा नब्बे डिग्री है, क्यों, ये देखो नब्बे डिग्री है, पाई आर स्क्वायर थीटा बच्चा तीन सौ साठ माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई, एक बटे दो नाइन्टी डिग्री आधार, ऊंचाई भी अपने पास चार। समझ गए मेरी बात को? ठीक है सर हम समझ गए। नौ चौक छत्तीस यहाँ पे आप आएगा, यहाँ पे दो आएगा, तो आठ हो गए। तो यहाँ पे बच्चा कितना बच गया, और यहाँ पे बच्चा आर की वैल्यू कितनी है, चार गुणा चार लिख सकता हूँ, चार गुणा चार लिखूँगा तो यहाँ पे एक चार बचेगा, तो चार पाई, तो दो गुणा यहाँ पे चार पाई हो गया, दो गुणा बच्चा चार पाई हो गया, अंदर चार पाई बच गया, और इस साइड माइनस आठ हो गया, माइनस बच्चा आठ हो गया, और कुछ नहीं बच रहा आठ, ठीक है, बाहर दो था।
तो क्या बोल दूं, आठ पाई माइनस सोलह। क्या ये एक पत्ती की लंबाई नहीं आ गई? जब ये एक पत्ती की लंबाई बच्चा मेरे पास आ गई, क्योंकि मैंने डबल कर दिया, देखो बच्चा यहाँ पे, क्योंकि मेरे पास ये निकाला था त्रिज्याखंड में से क्या निकाल दिया था मैंने, ये त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल दिया था, जिसमें आधार गुणा ऊंचाई थी, एक बटे आठ हो गया यहाँ पे। और त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ, पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ, थीटा नब्बे था, चार, ये एक चार से एक चार घटा, क्योंकि आर इस आर कितना था, चार था, ठीक है, चार पाई, दो गुणा चार पाई माइनस आठ, आठ पाई माइनस सोलह, ये एक पत्ती की लंबाई आ गई आठ पाई माइनस सोलह। तो मैं Shaded Region बोल सकता हूं, क्या बोल सकते हैं बच्चा, shaded region, area of shaded region क्या बोलेंगे बच्चा, area of shaded region. चार पत्तियां, चार गुणा आठ पाई माइनस सोलह, आठ चौक बत्तीस पाई माइनस सोलह चौक चौसठ, ये आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है मेरे लाल, यही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर में। आगे बढ़ते हैं, पांच क्वेश्चन अपन ने जान लिया, आगे आओ। ये आज का और प्यारा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, सिर्फ आपके लिए, सिर्फ आपके प्यार में। एक चीज समझो, संलग्न आकृति में तीन अर्धवर्त हैं, तीन दिख रहे हैं, पहले देखो, बिल्कुल सर हमें तीन अर्धवर्त दिख रहे हैं। देखो एक वर्त तो बच्चा ये पूरा देखो, बहुत बढ़िया सर, एक अर्धवर्त बच्चा ये रहा और एक अर्धवर्त ये रहा, सर तीन दिख रहे हैं, सोचो ही मत, तीन दिख रहे हैं हमें। बीसी बराबर छह, छह बोल सकता हूं, बीसी बराबर बच्चा क्या बोल सकता हूं मैं, छह यहां पे बोल सकता हूं, जो आपको दिख भी रही होगी, इसको मैंने छह बोल दिया, डन। बीडी बराबर सिक्स रूट थ्री, ये जो आपकी बीडी है ये कितनी है बच्चा, सिक्स रूट थ्री है, ध्यान रखना सिक्स रूट थ्री, डन। चाहिए कोई से ले लो सिक्स रूट थ्री। छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल क्या होगा, कैसे निकालोगे, मेरी बात समझना पहले। पहले आपको इसको इससे मिला देना है, ठीक है, इसको इस साइड लिख देते हैं थोड़ा सा, जिससे अपने पास स्पेस आ जाए। ये अपने, ये अपने पास बच्चे ये लंबाई है, ध्यान रखना सिक्स रूट थ्री, और इसको बच्चा मैं इससे मिला देता हूँ। देखो आपके सर कितने अच्छा डायग्राम बनाते हैं। हो गई बात। अब एक रूट सिक्स, ये सिक्स रूट थ्री है, अर्धवर्त में बना कोण नब्बे डिग्री का होता है, बिल्कुल सर नब्बे डिग्री का होगा, होगा। जब बच्चा ये नब्बे डिग्री का है और ये एक रेशो देखना आपने, समझाओ हो तो क्या कौन सा रेशो बन रहा है, एक रूट तीन दो का रेशो बन रहा है, एक रूट तीन दो का। यदि बच्चा मैं छह छह से इंटू करता हूँ तो यहाँ पे छह रूट तीन होगा और यहाँ पे बारह होगा। तो ये जो रेशो बनता है, तीस डिग्री के सामने ये भुजा, साठ डिग्री के सामने ये भुजा और नब्बे डिग्री के सामने बच्चा ये भुजा होगी। अब देखो तीस डिग्री कौन कौन सा होगा सर? तीस डिग्री का कोण ये होगा, बहुत सही पकड़े भैया, तीस डिग्री का कोण ये होगा, ठीक है, क्योंकि छह के सामने है। सिक्स रूट थ्री के सामने बच्चा ये साठ डिग्री का कोण होगा और ये नब्बे है आपकी, ये नब्बे है तो बच्चा ये भी नब्बे है, और ये पूरा मैंने नब्बे भी बोला था तो ये तीस है तो ये साठ आएगा, और ये साठ है तो ये तीस आएगा। अब क्वेश्चन में कुछ नहीं बचता। क्यों मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं? अब आपके पास में, अब आपके पास में एक चीज मिलती है आपको, क्या? यदि बच्चा मैं ये ट्रायंगल ले लूं ना, कौन सा, अब ये वाला, तो इसमें एक चीज देखना, ये भुजा तो अपने पास छह थी, लेकिन ये ये निकालने अपन तो मजा आ जाए। देखो तीस के सामने छह रूट तीन है और तीस से साठ आओगे तो बच्चा तीस से साठ आता तो मैं हमेशा बोलता हूं तीस साठ नब्बे का रेशो कितना था, एक रूट तीन दो था। तीस से ये तीस के सामने और तीस से साठ आओगे रूट तीन की गुणा कर दो सर, रूट तीन की गुणा कर दो, सिक्स रूट थ्री में बच्चा, सिक्स रूट थ्री में बच्चा रूट तीन की मैं गुणा करूंगा तो कितना पहुंच जाएगा, ये कंप्लीट तीन हो जाएगा, अट्ठारह आ जाएगा, अट्ठारह आ जाएगा, क्योंकि ये तीन छह तीन अट्ठारह। बिल्कुल सर ये कंप्लीट हमारे पास अट्ठारह आ चुका है, ये कंप्लीट बच्चा अपने पास कितना आ चुका, अट्ठारह यहाँ पे आ गया। डन, बहुत बढ़िया। अब एक चीज समझना, दो यहां पे इस पूरी, अब तीनों वर्तों की त्रिज्या अपने पास आ गई। मैं एक तरह से बोलूं बड़े वर्त की त्रिज्या क्या होगी बच्चा? देखो यहाँ पे एक चीज मैं आपको यहीं पे समझा देता हूं, थोड़ी सी आपको धैर्य तो रखना पड़ेगा लेकिन मजा आ जाएगा आपको समझ के। ये पूरी लंबाई कितनी हो गई, मेरे को तो सिर्फ इतनी सी बात बता दो, अट्ठारह और छह सर चौबीस होती है। जब ये चौबीस बनी तो ये बड़ी, ये चौबीस है तो इसकी बड़े वाले की त्रिज्या कितनी होगी बच्चा, बारह हो गई, बोल सकता हूँ वो जो कि यहाँ पे सेंटर से मान के इसको सेंटर माना और यहाँ से एक वर्त मैंने खींच दिया, खींच दिया। अब एक आर कौन सा बनेगा, एक आर बच्चा इस वाले वर्त का बनेगा, क्योंकि मेरे को यहां से यहां तक की लंबाई पता है कितनी है बच्चा, अट्ठारह है, तो यहां से जो त्रिज्या बनेगी वो नौ होगी। तो जब मैं छोटा आर बोल दूं, आर वन बराबर नौ, ठीक है, डन। एक ये बनी, तो यहाँ पे are to बराबर सिक्स बोल दूं, are to बराबर बच्चा कितनी बोल दूं, यहाँ से ये बन रहा है तो इसमें एक पॉइंट लेंगे यहाँ पे, इसमें यहाँ पे पॉइंट था कहीं, ठीक है, ये बन रहा था आर बराबर नौ, नौ से, क्योंकि अट्ठारह था, अट्ठारह का नौ हो गया, सिक्स का थ्री हो गया, are to बराबर थ्री। अब मेरी एक सिंपल सी बात समझना, एक सिंपल सी प्यारी सी बात आपको समझनी पड़ेगी यदि आपको छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल चाहिए तो, छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल चाहिए, Shaded Region का area चाहिए तो Shaded region area, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? अर्धवृत्त का क्षेत्रफल pi r square by two होता है। कितना होता है बच्चा? Pi r square, pi r square पूरे का होता है, याद देखो होता है। अब एक चीज समझना, अपने एक काम करेंगे, बड़े वाले अर्धवृत्त के अंदर से, बड़े वाले अर्धवृत्त के अंदर से छोटे वाले दो अर्धवृत्त निकाल देंगे तो ये बच जाएगा। बड़े वाले अर्धवृत्त के अंदर से छोटे वाले दो निकाल दो, अपना काम हो जाएगा। तो बड़े वाला अर्धवृत्त कितना बचा? पाई आर स्क्वायर, आर ये था, pi r square by two minus छोटे वाले दोनों निकाल दो, मतलब पाई आर वन का स्क्वायर बाई टू, ठीक है, ये निकाल दो और ये निकाल दो, पाई are to का स्क्वायर बाई, वैल्यू ही तो रखनी है, वैल्यू ही तो रखनी है बच्चा। तो एक चीज देखो, मैं ऐसा बोल सकता हूं कि पाई बाई टू तो मैं कॉमन ले लूं बाहर, पूरे के साथ, पूरे में पाई बाई टू तो बच्चा मैं कॉमन ले लूं, यहाँ पे बच गया आर स्क्वायर, ये अंदर जाएगा minus r one square minus r two square, done, ठीक है। पाई अपॉन टू, अब सबका होल स्क्वायर करके ये दो घटा दो, पाई बाई टू, बड़ा आर कौन सा हो गया बच्चा, ये हो गया, तो बारह के स्क्वायर एक सौ चौवालीस माइनस छोटा आर मतलब नौ, नौ नाम इक्यासी, माइनस इसका आर बच्चा तीन था, तीन तीन नौ हो गया। मेरी बात समझे? बारह के स्क्वायर, नौ का स्क्वायर इक्यासी और तीन का स्क्वायर नौ, इक्यासी और नौ बच्चा नब्बे, चौवन आ गया, और चौवन का आधा करोगे तो सत्ताईस पाई आ गया, ये बन जाएगा। नब्बे था, एक सौ चौवालीस नब्बे गया, यहाँ पे चौवन बचा, चौवन में का आधा होगा तो सत्ताईस pi. It is the right answer. मतलब अपने पास ये area अपन ने निकाल लिया। कौन सा area बच्चा? ये black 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 beauty अपन ने इसकी निकाल ली, ठीक है, ये area अपन ने निकाल के पूरा दे दिया, ठीक है। बढ़ते हैं बच्चा अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है ये रहा। आइए, बहुत ही इंटरेस्टिंग और प्यारा ये क्वेश्चन रहने वाला है। एक चीज समझो, दी गई आकृति में ए बी इस अर्धवृत्त का व्यास है, बिल्कुल सर, ए ई इस अर्धवृत्त का व्यास है, ई अर्धवृत्त के व्यास है, एफ जी इस अर्धवृत्त का व्यास और जी बी बच्चा इस अर्धवृत्त का यहाँ पे व्यास है। ए बी कितना दे दिया? छप्पन सेंटीमीटर। ए बी बच्चा कितना दे दिया? छप्पन सेंटीमीटर। ए बी कितना दे दिया बच्चा? छप्पन सेंटीमीटर यहाँ पे दे दिया। पूरा का पूरा अपने को दिया है कितना? छप्पन। एक प्यारी सी बात बोली है इसने, जो A E F, F G और जी बी है, ए ई, ई एफ और एफ जी और जी बी है, सारे बराबर है। जब ये छप्पन है तो चौदह चौक छप्पन बोल सकता हूं या नहीं? चौदह चौक छप्पन मैं बोल सकता हूं। चौदह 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 चौक बच्चा छप्पन, बिल्कुल बिल्कुल सर। अब पूछ के लिए छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल, छायांकित क्षेत्र कौन सा है मेरे लाल? ये रहा सर, सर ये रहा, ये छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल है, बिल्कुल। अब एक चीज समझना आप यहां से मेरी प्यारी सी, ये बच्चा इसकी त्रिज्या और छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल आप किसकी तलाश में है? यदि बच्चा ये आर बर आर मान लूं तो छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना होगा? पाई आर स्क्वायर। छायांकित क्षेत्रफल क्षेत्रफल कितना होगा? पाई आर स्क्वायर. आपकी तलाश कहां खत्म हो जाएगी? जब आपके पास आर आ जाएगा। आर की वैल्यू होगी तो आर रख दोगे, आराम, आराम से माना जाएगा। सिर्फ मुझे तलाश है इस आर की, सिर्फ मुझे बच्चा इस तलाश है इस आर की, इस आर की मुझे तलाश रहेगी। इसी आर को निकालने के लिए चलो निकल पड़ते हैं। अब कैसे समझोगे इस चीज को? ये आर है, एक चीज समझना बच्चा, यदि ये सेंटर है इसका, यदि यदि मैं इसको मिला दूं, यदि बच्चा मैं इसको क्या कर दूं, मिला दूं, मिला दिया, बहुत बढ़िया। तो ये आर है तो ये सारे इसी के आर होंगे। ये आर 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 रे रे रे, अरे रफ्तार नहीं है भैया, ये रफ्तार नहीं, ये आर है, ठीक है, ये आर है। मेरी बात समझना, क्योंकि इसकी त्रिज्या है ये, इस वाले की, और इस वाले की त्रिज्या कितनी है? यदि ये इसका व्यास चौदह है तो इसकी त्रिज्या सात होगी, मतलब सेवन प्लस आर. बहुत बढ़िया सर। अब एक चीज बताओ, ये कितनी है? ये चौदह है तो ये सात होगा, ठीक है सर। अब इसकी लंबाई आपको चाहिए, इसकी लंबाई बच्चा आपको चाहिए, इसकी लंबाई क्या है सर? सर हमें सब पता है, इसकी लंबाई मैं सीधा ही लिख दूं, सीधा ही लिख दूं, कुछ चक्कर ही ना रखूं, कुछ चक्कर ही ना रखूं। देखना एक चीज समझना बच्चा, मैं कुछ चक्कर ही ना रखूं, मैं बोलूं कि ये पूरा अट्ठाईस है, ये चौदह दूनी अट्ठाईस होता है। ये जब बच्चा पूरा अट्ठाईस और आपको ये चाहिए, मेरी बात समझना, थोड़ी सी समझने की जरूरत और है। ये जब बच्चा पूरा अट्ठाईस है, यहां से जब ये घूमा, देखो पूरा प्रॉपर बैठ रहा है पेन भी, जब यहां से बच्चे घूमा तो ये पूरा अट्ठाईस है। इस अट्ठाईस के अंदर से आर निकाल दो तो ये अट्ठाईस माइनस आर होगा नीचे वाला, ये नीचे वाला पार्ट क्या होगा बच्चा, अट्ठाईस माइनस आर होगा आपका। ये पार्ट क्या होगा बच्चा, अट्ठाईस माइनस आर होगा। अब एक चीज बताओ, इसको मैं बाहर निकाल लूं और अपनी आर की तलाश को मैं खत्म कर दूं, ये ट्रायंगल मैं बाहर निकाल लेता हूं, डन।
समझ गए मेरी बात को? बिल्कुल सर। तो ये तो हो गया सेवन प्लस आर, और ये कितना हो गया बच्चा सेवन, और ये बच्चा पूरा अट्ठाईस, ये पूरा अट्ठाईस तो ऊपर वाली आर निकाल दो, अट्ठाईस माइनस आर हो गया। यहाँ पे भैया पाइथागोरस थ्योरम लगा दो, आपका काम तुरंत बन जाएगा। इसका वर्ग, इसका वर्ग सेवन प्लस आर का जो स्क्वायर होगा, इसका वर्ग इसके वर्ग के बराबर होगा, सात का स्क्वायर प्लस अट्ठाईस माइनस आर का वर्ग होगा, बिल्कुल होगा। तो सेवन प्लस आर का होल स्क्वायर किसके बराबर, सात का स्क्वायर और अट्ठाईस माइनस आर का होल स्क्वायर होगा। इसको देखो, <clears throat> सातों सातों उनचास, A square plus B square plus two A B, तो सात दूनी चौदह आर बराबर सात सात उनचास प्लस यहाँ पे ए स्क्वायर मतलब अट्ठाईस का स्क्वायर, अट्ठाईस का स्क्वायर, ठीक है, A square plus B square plus two A B, अट्ठाईस दूनी छप्पन आर। मेरी बात समझे, जो कट रहा है वो काट दो सर। उनचास माइनस उनचास प्लस आर स्क्वायर इस साइड भी है, उनचास प्लस आर स्क्वायर सर इस साइड भी। भैया मैंने बिना सोचे समझे काट दिया और कटेगा। चौदह प्लस छप्पन सत्तर आर, सत्तर आर बराबर बच्चा अट्ठाईस गुणा अट्ठाईस, जो कट रहा है वो काट दो भी, सात चौक अट्ठाईस, ठीक है। अब आर यहाँ पे आर बराबर नीचे दस आ जाएगा, अट्ठाईस गुणा अट्ठाईस गुणा चार बटे दस, बहुत ही बढ़िया, दो दूनी चार और दो पंजू दस, तो छप्पन बटे पाँच, जिसकी तलाश थी वो तलाश खत्म, मतलब छप्पन बटे पाँच आ गया, मतलब आर आ गया। जब भैया आपके पास एक वृत्त की त्रिज्या है, जब बच्चा आपके पास छप्पन बटे पाँच एक वृत्त की त्रिज्या है, तो pi r square is the right answer, मतलब Shaded Region area कितना आ जाएगा, या मैं बोलता हूँ वृत्त का क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, पाई आर स्क्वायर, जिसकी मुझे तलाश थी। पाई आर का मतलब बच्चा छप्पन बटे पांच का होल स्क्वायर, ये आपका फाइनल आंसर यहाँ पे बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सात क्वेश्चन अपने निपटा दी, आठवें क्वेश्चन पे आते हैं। इसके अंदर देखना, two identical circle intersect so that their centers and the points at which they intersect from a square of the side 1 centimeter, the area in centimeter square of that portion that is the common to the circle is. <clears throat> दो समान वृत्त इस प्रकार एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हैं, दो समान वृत्त एक दूसरे को इस तरह प्रतिच्छेद करते हैं, ये रे इस तरह प्रतिच्छेद कर रहे हैं, ये कर रहे हैं भैया, ये कर रहे हैं, ये एक दूसरे क्या कर रहे हैं बच्चा? प्रतिच्छेद। ये एक दूसरे को क्या कर रहे हैं? प्रतिच्छेद कर रहे हैं। करते हैं कि उनके केंद्र और वह बिंदु जहां वह प्रतिच्छेद करते हैं, केंद्र और वह बिंदु जहां वे प्रतिच्छेद करते हैं, केंद्र आगे जहां वे प्रतिच्छेद कहां पे करें, यहां से यहां, यहां पे प्रतिच्छेद करते हैं। एक सेंटीमीटर भुजा का एक वर्ग बनता है, एक सेंटीमीटर भुजा का बच्चा एक वर्ग बनता है, मतलब एक एक सेंटीमीटर यहां से आती है, एक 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 सेंटीमीटर भुजा का एक वर्ग बनता है, ठीक है। ये भी एक सेंटीमीटर, ये भी एक सेंटीमीटर, ये भी बच्चा एक सेंटीमीटर और ये भी एक सेंटीमीटर, ठीक है। दोनों वर्तों के उभयनिष्ठ भाग का क्षेत्रफल आपको निकालना है, दोनों वर्तों के उभयनिष्ठ भाग का क्षेत्रफल ऐसे आपको निकालना है। ये वही क्वेश्चन है जो मैंने पीछे भी बताया था, पत्तियों वाला सेम, एक पत्ती की लंबाई और वैसे ही निकलेगा, सेम एग्जैक्ट वैसे ही निकलेगा। यदि बच्चा मैं इस Shaded Region का area आपको दूं ना, तो मैं सिर्फ इतना ही करूंगा, एक पत्ती का area निकालूंगा और उसको कर दूंगा डबल, ठीक है। इस एक पत्ती का area कैसे निकलेगा? इस त्रिज्याखंड के क्षेत्रफल में ऐसे ना, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है बच्चा? पाई आर स्क्वायर और थीटा कितना बचा? नब्बे, पाई आर स्क्वायर थीटा बट्टे तीन सौ साठ। ये त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, ये त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। इस त्रिज्याखंड के क्षेत्र में pi r square theta, theta बचा नब्बे ही, नब्बे है क्योंकि वर्ग है, पाई आर स्क्वायर थीटा बचा तीन सौ साठ के अंदर से बचा मैं ये एक पत्ती निकाल दूं तो मेरे पास कौन सी आ जाएगी, कौन सा आ जाएगा? इस पूरे के अंदर से जो मैंने लिख दिया, माइनस क्या करने वाले हूं मैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल जैसे ही बच्चा मैं माइनस करूंगा यहाँ से तो मैं ये निकाल लूंगा पूरा। जब ये निकालूंगा तो मैंने इसका डबल कर ही दिया, इसका डबल मैंने कर ही दिया। माइनस त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई, एक बटे दो आधार गुणा ऊंचाई, बस सोल्व कर लो, आपका काम खत्म। नौ चौक छत्तीस, डन। अब एक चीज देखो, आर कितना था बच्चा इसमें, यहां से एक पूरा वृत्त बना है तो आर इसका सारा एक आ गया, आर जो त्रिज्या बनी बच्चा एक की बनी, तो आर यहाँ पे एक रखोगे, दो गुणा पाई, एक का स्क्वायर एक होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, तो पाई बटे चार, एक का स्क्वायर एक, पाई बटे चार माइनस एक बटे दो, निकाल लो दो, इसका एलसीएम ले लिया बच्चा मैंने चार, यहाँ पे पाई माइनस दो दूनी चार, ये आ गया, यहाँ से दो कट गया, दो का भाग दिया तो pi by two minus one, pi by two minus one, done, pi by two minus one. आगे बढ़ते हैं, आठ क्वेश्चन अपन ने देख लिए। आओ नौवे क्वेश्चन पे, इस क्वेश्चन को लेते हैं, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है और भैया तुरंत उड़ा देंगे अपन, तुरंत ही उड़ा देंगे बिना देरी किए। ये आपको ट्रायंगल दिख रहा है, ये सॉरी हेक्सागन दिख रहा है, निम्नलिखित आकृति में छायांकित त्रिभुजाकार क्षेत्र का नियमित षट्भुज के शेष क्षेत्रफल से अनुपात आपको निकालना है। एक चीज समझो, if the following figure find the ratio of the shaded triangular area to that of the remaining area of the regular hexagon. निम्नलिखित आकृति में छायांकित त्रिभुजाकार क्षेत्र का नियमित षट्भुज के साथ के शेष क्षेत्रफल से अनुपात आपको निकालना है। मतलब आपके पास ये आ जाए, ये आ जाए और बच्चा इसका area जो किसने बोला छायांकित त्रिभुज क्षेत्र का जो नियमित का है ना, इसका छायांकित वाले का नियमित षट्भुज के शेष क्षेत्रफल से अनुपात आपको निकालना है। अब एक बात करता हूं मैं आपके साथ यहीं पे, मेरी बात गौर से समझना, लेकिन आप सभी के सभी एक चीज समझो बच्चा, इसी को इसके अंदर टोटल कितने समबाहु त्रिभुज होते हैं सर? अट्ठारह होते हैं, आपने बताया था जब आपने षट्भुज पढ़ाया था। इसको मिलाया, यहां से ये मिल गया, डन, ठीक है। इसको मिलाया और यहां से बच्चा ये मिल गया, खत्म बात, खत्म बात, ठीक है। अब एक चीज देखो, मैं इसको मिला रहा हूं, इसको मिला रहा हूं, जो ये पार्ट बने हैं ना बच्चा, जो ये टोटल अट्ठारह बने हैं। टोटल कितने बने हैं बच्चा? अट्ठारह बने, और इनका सबका क्षेत्रफल क्या है बच्चा? बराबर है। मैं आपको गिनाता हूं, देखो एक, ठीक है, ये पूरा पार्ट दो, ये पूरा पार्ट बच्चा तीन, ये चार, ये पांच, ये छह, ये सात, ये सब बराबर है, आठ, ये नौ, ये बच्चा आपका दस, ये ग्यारह, ये बारह, अंदर छह है, देखो तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और ये पूरा अठारह। अब एक बात समझना, पहले छायांकित का भाग का क्षेत्रफल निकाल, टोटल कितना है ये सर? अभी आपने अट्ठारह बताया था, बिल्कुल बच्चा एग्जैक्ट अट्ठारह। कैसे आएगा देखो, ये जो भाग है ये पूरा एक है, यदि मैं पूरा बच्चा इसको दो मानूं, यदि मैं इसके दो पार्ट हो गए, देखो एक पार्ट ये रहा और एक पार्ट ये रहा, यदि बच्चा मैं इसको मिलाऊं, क्या ये एक पार्ट एक नहीं हो गया पूरा एक पार्ट, क्योंकि इसका आधा आधा हुआ है। मैं आगे बढ़ूं, ये पूरा कितना था बच्चा? दो थे, इसके अंदर यदि मेरे को तो इस साइड की, इस साइड वाले की जरूरत थी, दो पार्ट, ठीक है सर। ये तीन, इसको मैं बोलूं कौन सा, दो तो ये हो गया, अब ध्यान से करना, दो तो ये हो गए, और कौन सा हो गया, तीन, चार, पांच और बच्चा छह। तो ये छह पार्ट यहाँ पे बनते हैं, देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल बच्चा चाहिए छह पार्ट है, तो बचा हुआ भाग कितना होगा, बारह, क्योंकि टोटल होते हैं, टोटल कितने होते हैं, टोटल ही अट्ठारह होते हैं, तो एक अनुपात दो हो गए। तो छायांकित का बच्चा एक और बच गए कितना, दो, तो एक अनुपात दो। आगे बढ़ते हैं, नौ क्वेश्चन अपन ने कर लिए, दसवें पे आओ।
इसको देखते हैं, ये तो बहुत सिंपल, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। कैसे? What fraction of regular hexagon is shaded? निम्न नियमित षट्भुज का कौन सा अंश है भैया, ये कौन सा अंश है? एक चीज बताओ जो मैं अब करने वाला हूं इस ट्रायंगल के अंदर, कितने समबाहु त्रिभुज बनते हैं बड़े वाले? तो छह बनते हैं। देखो एक तो ये रहा बन रहा, बहुत बढ़िया, एक ये बन रहा दो, और ये एक बन रहा तीन, और ये एक बन रहा चार, और ये एक बन रहा कौन सा बच्चा पांच, और ये एक बन रहा बच्चा छह। छह, छह समबाहु त्रिभुज हो गए। अब जब मैंने इसको छह बोल दिया, एक दो तीन चार, देखो कितना बोल दिया बच्चों, सेट में सारे ही निकल गए क्या, देखो टोटल छह है। अब मैं लेता हूं एक, ये पूरा दो है, दो हो गए, ये तीन चार पांच छह, टोटल तो छह पार्ट है। लेकिन आपके पास कितना पार्ट आया बच्चा, एक पार्ट ये रहा। जब बच्चा ये पूरा एक है तो ये अपने आप में तो आधा ही दिया इसने, तो पूरा ये जो अपने पास है, ये जो पूरा है बच्चा आप देख पा रहे हैं, तो एक पार्ट ये रहा और आधा पार्ट ये रहा, तो मैं डेढ़ बोल दूं तो ये डेढ़ है, और डेढ़ किसका पूरा, पूरे कितने पार्ट है भैया, छह पार्ट है, छह का कौन सा भाग है, तो तीन बटे दो गुणा छह, तीन दूनी छह, तो एक बटे चार, it is the right answer. ये एकवा अंश है, एक अंश है ये पूरा पूरे का। डन, आगे बढ़ो। इस क्वेश्चन को उठाते, ये तो बहुत ही सिंपल है, ये तो बहुत ही सिंपल है। वैसी बात इसमें की है, If the given figure PQR is an equilateral triangle with a side of 12 centimeter, S and T are midpoint of sides PQ and PR respectively, what is the area of the shaded region? एक चीज समझना बच्चा, इसमें ये समबाहु त्रिभुज है। जैसे मैंने शुरू में जब पढ़ाया था मैंने बोला एक मानिक पराठा बनाया, ऐसा एक ऐसा पराठा बच्चा माने बनाया, ठीक है। अब इसके अंदर तीन टुकड़े दिए, क्योंकि समबाहु है तो भैया ये भुजा बारह बारह सेंटीमीटर की, देखो दी गई आकृति में पी क्यू आर एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी भुजा बारह बारह है, ये भी बारह, ये भी बारह और बच्चा ये भी बारह है, है या नहीं है? एस और टी क्रम से भुजाओं पी क्यू और पी आर के मध्य बिंदु है। पी क्यू का मध्य बिंदु मतलब ये भुजा और ये भुजा बराबर है, तो ये मध्य बिंदु और ये बच्चा इनका मध्य बिंदु है, ठीक है, ये बराबर ये और ये बराबर ये दे रखा है। ये जैसे ही समबाहु त्रिभुज बोला मेरे को सीधा दिमाग में ये आ गया कि यदि बच्चे ये आधार गुणा ऊंचाई बोल दूं, आधार गुणा ऊंचाई बोल दूं तो एक ये समबाहु त्रिभुज बन गया। वैसे बच्चा आधार गुणा ऊंचाई बोल दो, एक समबाहु त्रिभुज बन गया बन गया। ये आधार गुणा ऊंचाई बोल दो, एक समबाहु त्रिभुज बन गया। मतलब तीन समबाहु त्रिभुज यहाँ से निकल के आते हैं, एक, दो, और तीनों के तीनों बच्चा सेम है। इस एक पार्ट का आपको निकालना है, इस एक पार्ट का बच्चा आपको निकालना है। टोटल तीन है, क्योंकि तीन है टोटल, एक, दो और ये बच्चा तीन, तीन पार्ट, तो एक बटे तीन। ये चीज आपने देख ली, ये चीज बच्चा आपने देख ली। छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल आप निकालने के लिए क्या करेंगे? छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल बच्चा आप निकालने के लिए क्या करेंगे? तो ये एक बटा तीनवा भाग है किसके? पूरे क्षेत्र का। समबाहु त्रिभुज का एक तीन भाग है, तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर। और ए स्क्वायर मतलब बच्चा इसकी एक भुजा रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर मतलब इसकी भुजा, भुजा कितनी है बच्चा? बारह है। रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर मतलब बारह के स्क्वायर मतलब एक सौ चौवालीस। लिख पा रहा हूँ क्या? ये लिख पा रहा हूँ क्या मैं? एक बटे तीन रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर, एक बटे तीन, क्योंकि एक बटे तीनवा भाग था इस पूरे का, और क्षेत्रफल इसने पूछ लिया और ये समबाहु है तो रूट तीन बटे चार ए स्क्वायर का तीसरा पार्ट है। इसको सोल्व कर आंसर आपके चरणों में। बारह गुणा बारह, चार तीन बारह, बारह, बारह रूट तीन, बारह रूट तीन क्या आ जाएगा? इसका पूरा क्षेत्रफल आ जाएगा शेडेड वाले का, ठीक है। जो ब्लू ब्लू है, ब्लू है पानी पानी। एक क्वेश्चन और अपन देखेंगे, इस शेडेड वाले सारे क्वेश्चन आराम से कवर हो चुके हैं, शेडेड वाले सारे क्वेश्चन कवर हो चुके हैं। अब एक चीज समझो, इसमें Shaded Region का area यहाँ पे अपने पूछ लिया और ये लंबाई चार दे दी, ये चार दे दी। अब करोगे कैसे बात वो, इस पूरे वाले वर्त जो भैया चार सेंटीमीटर का जो त्रिज्या बन रही है ना, जो भी चार यूनिट की जो त्रिज्या बनी है बड़े वाले, इसका एक चौथा ही पार्ट हो गया। अब इस वाले पार्ट में अपन क्या क्या निकाल दे वो देखते जाना। इस वाले पार्ट में से अपन क्या निकाले, इस वाले पार्ट में से ये निकालना पड़ेगा, ये निकालना पड़ेगा, और अपन क्या करेंगे बच्चा, एक चीज समझना। अब यहीं को खत्म ही कर देता हूँ क्वेश्चन को, क्वेश्चन को कर देता हूँ बच्चा, मैं खत्म ही कर देता हूँ, क्योंकि इसने पूछ ही वैसी बात ली। भैया अपने को क्या कर रहा है ये। अब <clears throat> मेरी एक बात समझना, पहले बात, ये एक चार इकाई का एक चौथाई वर्त है, चौथाई वर्त है। तो भैया जो पाई आर स्क्वायर था आपका, पाई आर स्क्वायर का बच्चा चौथा पार्ट है, पाई आर स्क्वायर का चौथा पार्ट है। एक वर्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है, उसका चौथा टुकड़ा ही तो है। अरे भैया एक चौथा टुकड़ा ही तो है, ये चौथा टुकड़ा ही तो है, है? तो अपने को भैया यही चाहिए, चौथा टुकड़ा मैंने लिख दिया। अब इसके अंदर से क्या क्या माइनस होगा वो आप देखते जाना, आपके नजरों के सामने यहीं का यहीं माइनस कर दूंगा।
देखते जाना, अभी क्वेश्चन खत्म। एक तो ये वर्त माइनस होगा, एक ये वर्त, दो, दो समझना, दो। अब क्या माइनस होगा आपके पास, एक चीज समझना, ये इसका भी आधा है और ये इसका भी आधा है, तो भैया ये और ये मिला दूं तो एक अलग सा निकल के आएगा ये पार्ट, और बच्चा इसी के सामने मैं एक जोड़ दूं, इसी के सामने एक जोड़ दूं ये वाला पार्ट, तो भैया ये यदि एक पार्ट अपन यहाँ से ये वाला जो पार्ट मान लो, तो एक, एक वर्त, अर्धवर्त, दो अर्धवर्त, और ऐसा ये तीन हो गए, ये मिला के तीन हो गए, जैसे मैंने इसमें इसको काउंट कर लिया, एक हो गया वर्ग। और इसकी भुजा कितनी, जब ये चार है तो ये दो, ये दो, और इसकी भुजा कितनी होगी बच्चा, ये दो है और ये दो है, तो ये हाफ है, ये एक, ये एक, ये एक, ये एक, ठीक है। तो आप लोगों ने एक चीज देख ली और जो आप अच्छे से दोबारा देखोगे, इस चौथाई भाग में से एक अर्धवर्त ये निकला, दो, त्रिज्या कितनी इसकी ध्यान से देखना, त्रिज्या कितनी बच्चा इसकी ध्यान से देखना, एक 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 एक, क्योंकि कंप्लीट चार है, ठीक है। एक अर्धवर्त निकला, दो अर्धवर्त निकला, ये आधा आधा टुकड़ा है, ठीक है, एक दो, और इन दोनों को मिलाकर बच्चा तीन अर्धवर्त, तीन अर्धवर्त निकलने का मतलब पाई आर स्क्वायर, और आर कितना बचा इसका, pi r square by two, तीन अर्धवर्त इसके बाहर निकल गए, एक दो और ये, ये तीन, जैसे कि मैं इसको दिखा रहा हूं, तीन अर्धवर्त निकल, एक स्क्वायर भी आपको माइनस करना है, मतलब एक का स्क्वायर, खत्म बात। एक दो तीन और एक चार, चार पार्ट बाहर निकाल दिए मैंने इसमें से, तीन ये रहा और एक पार्ट ये रहा, चार, बस सोल्व कर लो आपका आंसर सीधा आपके सामने। एक कटेगा फोर पाई माइनस, यहाँ पे कितना हो जाएगा बच्चा, three pi by two plus one, done यहाँ पे बात, ठीक है सर। फोर पाई माइनस ये डेढ़ ही हो गए, चार में से डेढ़ गया, चार में से डेढ़ गया, ढाई, ढाई का मतलब बच्चा, ढाई का मतलब पांच बटे दो, पांच बटे दो पाई प्लस एक। ये था दोस्तों आज का आपका इंटरेस्टिंग सा प्यारे से प्यारे प्यारे क्वेश्चन। मैंने बारह क्वेश्चन करवा दिए भैया आज, बारह, आज की क्लास में बारह क्वेश्चन करवा दिए, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। ये तो मतलब Shaded Region के नाम पे बच्चा कोई क्वेश्चन आपका नहीं रहा है, पूरा का पूरा सार एक क्लास में मैंने आपको दे दिया। आई थिंक दोस्तों क्लास का मजा आया होगा। वैसे ही दोस्तों साथ ही होली का भी पूरा मजा लीजिए, रंग उड़ाइए दोस्तों, खुशियां बांटिए, रंगों से दोस्तों अपनी दुनिया भर लीजिए, अपने सपने भर लीजिए। तो दोस्तों इसी के साथ होली की मेरी तरफ से, हमारी तरफ से, हमारे online platform easily learn with smile की तरफ से दोस्तों आप सभी को, आपके परिवार को, आपके रिश्तेदार को, आपके दोस्तों मित्रों सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you.